अठारा सो सतावन की क्रांती को घोशत तौर पर पहला सोतंदरता संग्राम का युद्ध माना जाता है। भारती यतिहासकारों द्वारा इस पूरी क्रांती का श्रेय मंगल पंडे को दे दिया जाता है। लेकिन असल में इस क्रांती के सूत्रधार माता दीन भंगी थे। माना जाता है कि माता दीन भंगी मुलतह मेरट के रहने वाले थे। लेकिन रोजी रोटी के लिए इनके पूरवजों ने यूपी के कई शहरों की खाक छानी और एक समय बंगाल में जाकर बस गये। उस समय की सामाजिक परस्थितियों के कारण वो पढ़ लिख नहीं पाये थे। क्योंकि हिंदू धर्म व्यवस्था एक भंगी को पढ़ने का अधिकार नहीं देती थी। हाला की मातादीन के पुर्खे शुरू से ही अंग्रेजों के संपर्ख में आने से सरकारी नौकरी में रहे थे। अतह शिग रही मातादीन को भी बैरकपुर फैक्टरी में खलासी की नौकरी मिल गई जहां अंग्रेजी सेना के सिपाहियों के लिए कारतूस बनाए चाते थ अंग्रेजी फौज के निकट रहने के कारण मातादीन के जीवन पर उसका खासा असर पड़ा था अनुशासन, सैयम, स्वाभिमान, स्पष्ट वादिता, आदि गुण उन्होंने सैनिकों की संगत में ही पाए थे मातादीन को पहलवानी का भी शौक था वो मल्युद्ध कला में दक्षता हासल करना चाहते थे लेकिन अच्छूत होने के कारण किसी भी हिंदु उस्ताद में उन्हें अपना शागर्द नहीं बनाया वो हर हिंदु उस्ताद के अखाडे में मल्युद्ध की कला सीखने के लिए जाते लेकिन वहां से उन्हें निराश लोटना पड़ता था वहां उनसे वही जुलूप किया जाता था जो एक वक्त में दुरुनाचारे के आश्रम में आदिवासी वीर तीरंदास एक लव्व के साथ हुआ था लेकिन कहते हैं कि जहां चाह होती है वहीं राह भी निकलाती है आखिरकार मातादीन की मल्युद्ध सीखने की इच्छा पूरी हुई और एक मुसल्मान खलीफा सलावदीन जो पल्टन नंबर सत्तर में बैंड बजाते थे मातादीन को मल्युद्ध सीखाने के लिए राजी हो गए अपनी लगन की बदोलत मातादीन ने उस्ताद इसलावदीन से मल्युद्ध के सभी गुर्ण सीख लिये थे अब वो एक कुशल मल्युद्ध योधा बन चुके थे इस कला की बजह से ही अब लोग उन्हें पहचानने लगे थे इसी मल्युद्ध कला की बदोलत ही मातादीन की दोस्ती मंगल पांडे से हुई थी मंगल पांडे स्वयम भी मल्युद्ध के शौकीन थे एक कुष्टी प्रतियोगिता में मंगल पांडे माता दीन का सुद्रड शरीर और कुष्टी का बहतरीन प्रदर्शन देख गदगद हो गए इसलाव दीन के अखाडे और माता दीन के नाम की वज़े से मंगल पांडे ने उसकी छवी एक मुस्लिम पहलवान की बना ली थी के बाद माता दीन के प्रति मंगल पांडे का व्यभार बदल गया था एक दिन गर्मी से तरबतर ठके बांदे प्यासे माता दीन ने मंगल पांडे से पानी का लोटा मांगा मंगल पांडे ने इसे एक अच्छूत का दुस्साहस समझते हुए कहा अरे भंगी मेरा लोटा छ समय कहां चली जाती है जब तुम और तुम्हारे जैसे चुटिया धारी गाय और सुवर की चर्बी लगे कारतूसों को मुह से काट कर बंदूक में भरते हो। मातादीन की ये बातें मंगल पांडे तक ही सीमित नहीं रही बलकि एक बटालियन से दूसरे बटालियन एक चावनी से दूसरी चावनी तक फैल दी चली गई। हुए उनमें मातादीन प्रमुख थे। मातादीन को भी अंग्रेजी अफसर ने फांसी पर लटका दिया।